दोस्तों, क्या 2025 की चैंपियन ट्रॉफी में sanju Samson नहीं दिखेगी? क्या 2025 की चैंपियन ट्रॉफी में sanju Samson को नहीं लिया जाएगा? दोस्तों, हर वक्त sanju Samson को नजरअंदाज किया गया है। ऋषभ पंत को हर वक्त मौका मिला है, जबकि ऋषभ पंत से कई बेहतर खिलाड़ी है sanju Samson, चाहे बल्लेबाजी कहे चाहे विकेट कीपिंग कहे। आपके पास मोबाइल है, आपकी मोबाइल में गूगल है, आप सर्च कीजिए sanju Samson और ऋषभ पंत के बारे में, आपको पता चल जाएगा किसका रिकॉर्ड अच्छा है। sanju Samson का रिकॉर्ड बहुत ही बेहतरीन है ऋषभ पंत से, फिर भी ऋषभ पंत को मौका मिलता है और sanju Samson बाहर रहती है। क्या sanju Samson 2025 की चैंपियन ट्रॉफी नहीं खेलेंगे? यह सवाल बहुत बड़ा है, यह सवाल बहुत अलग है, यह सवाल बहुत बहुत बार पूछा जाएगा। ये सवाल इसलिए उठ रही है क्योंकि TeamIndia की चीफ सिलेक्टर AjitAgarkar ने कुछ इशारे किए हैं कि sanju Samson champion trophy नहीं खेलेंगे। sanju Samson और किस्मत बड़ी अजीबोगरीब है। sanju Samson वो खिलाड़ी है जो प्रदर्शन करती है लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं होता है। ऐसा लगता है कि हर बार नसीब खराब sanju Samson का ही होता है। sanju Samson के हाथों में जो था उन्होंने सब कुछ किया, लेकिन उन्हें मौका फिर भी नहीं मिला। उन्होंने आखिरी मैच में शतक भी लगाया था लेकिन उन्हें TeamIndia में जगह नहीं मिला। sanju Samson ने अच्छी बल्लेबाजी की, अच्छी रिकॉर्ड दिखाए, अर्धशतक लगाए, शतक भी लगाए, लेकिन जगह उनका नहीं है। बड़े-बड़े टीमों के खिलाफ sanju Samson ने रन बनाए और उसके बाद वो ड्रॉप हो जाते हैं। आखिरी मैच sanju Samson ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेला था, वहां उन्होंने शतक लगाया था, फिर भी उन्हें ड्रॉप कर दिया गया। लेकिन बहुत बड़ी बात यह है कि sanju Samson आखिरी मैच में शतक लगाने के बावजूद भी श्रीलंका टूर में वो ओडीआई में नहीं खेल रही है और शायद इंग्लैंड के खिलाफ भी वो नहीं खेलेंगे, चैंपियन ट्रॉफी में भी नहीं खेलेंगे। हम ये सवाल इसलिए उठा रही है क्योंकि एक सवाल पूछा गया था AjitAgarkar से। AjitAgarkar से पूछा गया कि sanju Samson के बारे में आप क्या बोलेंगे। AjitAgarkar ने बोला कि भाई हम ऋषभ पंत को देख रही है। ऋषभ पंत का एक एक्सीडेंट हुआ था, ऋषभ पंत हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, हम मानते हैं, लेकिन sanju Samson किसी एंगल से कम नहीं है। केएल राहुल भी अच्छा खिलाड़ी है। ये तीनों के बीच ओडीआई में कंपटीशन है, लेकिन घसीटा जा रहा है sanju Samson को। क्यों भाई? केएल राहुल अच्छा खिलाड़ी है मानता हूं, ऋषभ पंत बेहतरीन खिलाड़ी है मैं मानता हूं, लेकिन sanju Samson भी तो बेहतरीन खिलाड़ी है, उन्हें क्यों मौका नहीं मिलती है भाई? आपके पास ऋषभ पंत जैसा खिलाड़ी है, आपके पास केएल राहुल जैसा खिलाड़ी है, तो किसी एक को तो बाहर बिठना ही है, और वो बदनसीब खिलाड़ी है sanju Samson.
Sanju Samson का किस्मत है कि उन्हें बाहर बैठना पड़ रहा है, हम क्या कर सकते हैं। हाँ, हम मानते हैं कि केएल राहुल विकेट कीपर के तौर पर ओडीआई में है, ऋषभ पंत को अपने बैकअप विकेट कीपर के तौर पर रखा है और sanju Samson को जगह नहीं मिली है। बट पॉइंट ये है कि sanju Samson को क्यों जगह नहीं मिली है? क्या खराब खेला उन्होंने? क्या उनकी प्रदर्शन में कोई कमी है? क्या sanju Samson की विकेट कीपिंग अच्छा नहीं है? क्या उन्होंने खराब बल्लेबाजी की? तो फिर क्यों sanju Samson को बिठाया गया, क्यों उन्हें नहीं लिया गया? sanju Samson एक ऐसा खिलाड़ी है, उन्हें केवल बल्लेबाज के तौर पर TeamIndia में लिया जा सकता है, लेकिन बार-बार ऐसा हो रहा है कि sanju Samson को TeamIndia के बाहर बैठना पड़ रहा है। sanju Samson का उम्र हो गई है 28 साल, वो ज्यादा दिन नहीं खेल पाएंगे। हालांकि sanju Samson और ऋषभ पंत में ज्यादा फर्क नहीं है, लेकिन फिर भी sanju Samson को लगातार ड्रॉप किया जा रहा है और ऋषभ पंत को लगातार मौका दिया जा रहा है। दोस्तों, आप रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए, ओडीआई का या फिर टी ट्वेंटी का, sanju Samson का रिकॉर्ड बहुत ही बेहतरीन है। हाँ, मैं मानता हूं ऋषभ पंत का जो रिकॉर्ड है वो टेस्ट मैच में अच्छा है। आप देख लीजिए रिकॉर्ड उठाकर, टेस्ट मैच में ऋषभ पंत का बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। उन्होंने 48 गेम पर रणजी ट्रॉफी में शतक लगाया था। रणजी ट्रॉफी के इतिहास में अब तक का सबसे तेज गति का शतक, और उसके बाद नाम आता है रियान पराग का। रियान पराग ने रणजी ट्रॉफी में दूसरे सबसे तेज गति का शतक लगाया था। उन्होंने 58 गेम पर शतक लगाया था। sanju Samson वो खिलाड़ी है जो कुछ भी कर सकती है। उनकी ओडीआई में खेलने का जो शैली है बहुत ही बेहतरीन है। वो कभी भी गियर बदल सकती है, वो कभी भी एक्सेलेटर दबा सकती है, खड़े खड़े वो सिक्सेस लगा सकती है। उन्हें क्यों बिठाया गया मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। हाँ, मैं मानता हूं TeamIndia में विकेट कीपर बल्लेबाजों की कंपटीशन है और होना भी चाहिए, ये अच्छा है TeamIndia के लिए, लेकिन उस बल्लेबाज को, उस विकेट कीपर को मौका मिलना चाहिए जो अच्छा खेलता है, जिसका रिकॉर्ड अच्छा है। लेकिन मौका चेहरे को देखकर दिया जाता है तभी हमें बुरा लगता है। हम ये नहीं कहते कि sanju Samson को मौका दीजिए, हम ये नहीं कहते कि ऋषभ पंत को मौका दीजिए, हम ये नहीं कहते कि केएल राहुल को मौका दीजिए। तीनों अच्छा खिलाड़ी है, जो अच्छा खेलता है उन्हें मौका दीजिए। तीनों ही हमें चाहिए, तीनों ही हमारे लिए बेहतरीन खिलाड़ी है, नो डाउट, किसी पर हमें डाउट नहीं है। लेकिन फिर भी एक खिलाड़ी के साथ जाति किया जा रहा है, हम ये नहीं मानेंगे। Justice for sanju Samson. Sanju Samson हर फॉर्मेट में अच्छा खेलती है, टी ट्वेंटी हो, ओडीआई हो या फिर टेस्ट मैच, एक फॉर्मेट में तो उन्हें आप मौका दीजिए। sanju Samson वो खिलाड़ी है जिन्होंने काफी मेहनत करने के बाद TeamIndia में जगह बनाई है। ipl हो या फिर डोमेस्टिक, हर जगह रन बनाई है sanju Samson ने, फिर भी उन्हें नजरअंदाज किया जाता है। Justice for sanju Samson.
हम ये गुहार लगाते हैं sanju Samson को ओडीआई में मौका मिलना चाहिए, उन्हें ओडीआई में मौका देना चाहिए, वो ओडीआई बेहतरीन खेलेंगे। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या sanju Samson को ओडीआई में मौका मिलना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।